हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है Hostinger single versus premium hosting plan. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं hostinger web hosting के सिंगल और Premium Hosting Plan के बारे में। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से परचेस करने पे आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। तो डायरेक्टली जाके परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो प्लान्स के बारे में। एक है सिंगल प्लान और दूसरा है प्रीमियम प्लान, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आप Hostinger से होस्टिंग लेने वाले हैं, ठीक है, तो गाइज ये एक बहुत ही बढ़िया टाइम है होस्टिंग लेने का, क्योंकि आपको मैं दूंगा एक डिस्काउंट लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसके थ्रू जाके परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट और साथ में आपको 3 मंथ्स की एक्स्ट्रा होस्टिंग मिलेगी। और इसके अलावा जब भी आप रिन्यू कराओगे तो आप आज जिस प्राइस में खरीदते हो उसी प्राइस में आपका रिन्यूअल हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन बेनिफिट्स आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलते हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलो चलते हैं हम हमारे मेन टॉपिक पे, जो कि है सिंगल वर्सेस प्रीमियम प्लान। अब गाइज सबसे पहले हम इन दोनों प्लान्स को डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं होस्टिंग में और यहाँ पर वेब होस्टिंग में जाएंगे और आपको ये सिंगल प्लान जो है ये सिर्फ वेब होस्टिंग में नजर आएगा और किसी भी दूसरे होस्टिंग प्लान में नजर नहीं आएगा, जैसे कि वर्डप्रेस में नजर नहीं आएगा। ये सिर्फ और सिर्फ वेब होस्टिंग में, यानी कि शेयर्ड होस्टिंग में, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन है, सिंगल और प्रीमियम, ठीक है। अब इसको समझने से पहले एक बार हम यूट्यूब पे चलते हैं और यूट्यूब पे मैं मैंने एक वीडियो बनाया how to buy WordPress hosting from Hostinger. तो गाइज ये वाला जो वीडियो है ना, अगर आप होस्टिंग परचेस करते हो इस वीडियो देखने के बाद, तो ये वाला वीडियो आपको हेल्प करेगा होस्टिंग परचेस करने में, डोमेन वगैरह लेने में, एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेट करने में, सीडीएन एक्टिवेट करने में, सर्वर चेंज करने का ऑप्शन, सारी चीजें जो कुछ भी आप कर सकते हो होस्टिंग है वो सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर समझाया हुआ, तो आप ये वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इनकेस अगर मैं भूल जाता हूँ तो उस केस में आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो how to buy WordPress hosting from Hostinger और आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा। ये जो फर्स्ट वीडियो आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है, जो 4 महीने पहले डाला है और 1300 व्यू है इस पे, ये वाला वीडियो आप देख सकते हो। चलो अभी आ, इस प्लान को डिस्कस करते हैं। देखो गाइस, एक तो है हमारा सिंगल प्लान, ठीक है, जो कि ये सिक्सटी नाइन रुपीज का, दूसरा है प्रीमियम प्लान वो वन फोर्टी नाइन रुपीज का। अब इन दोनों के बीच में अंतर जो रहता है वो अस्सी रुपए का रहता है, ठीक है। अब इस अस्सी रुपए के अंतर में क्या-क्या चीजें बदलती है ये हम इस वीडियो में बात करेंगे। देखो सबसे पहला जो चीज है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि यहाँ पर आप एक ही वेबसाइट होस्ट कर सकते हो सिक्सटी नाइन वाले प्लान में। तो इसका मतलब ये है कि आपको पहले से ही कंफर्म होना चाहिए कि आपको एक वेबसाइट होस्ट करना है या फिर एक से ज्यादा वेबसाइट होस्ट करना है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि यहाँ पर सौ वेबसाइट होस्ट करना है तो मतलब ये डिसाइड कर लो कि आपको सौ चाहिए कि नहीं चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि क्या आपको दूसरा वेबसाइट होस्ट करना है कि नहीं करना, ये डिसाइड कर लो बस, अगर आपको एक से ज्यादा यानी कि दो वेबसाइट होस्ट करना है तब तो आपके लिए 69 वाला प्लान है ही नहीं, है ना। तो ये चीज आपको सबसे पहले सोचना है और आपको एक फाइनल डिसीजन लेना है, उसके बाद आप जो है आगे इस चीज को समझ सकते हो। अब दूसरी चीज, दोनों में आपको स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, यानी कि परफॉर्मेंस के अंदर आपको कोई डिफरेंस यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे पचास जीबी का एसएसडी स्टोरेज है, यहाँ आपको सौ जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिल जाता है, ठीक है। तो बस स्टोरेज डबल हो जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा कि पचास जीबी का एसएसडी स्टोरेज भी बहुत ज्यादा होता है, है ना। मुझे पता है कि कोई भी पांच जीबी से भी ज्यादा इसको यूज नहीं करेगा। मैं, मैं मेरे इतने सालों का एक्सपीरियंस ये बात बोलता है कि पांच जीबी भी देखो तो बहुत ज्यादा होता है, मैं तो कहता हूँ ढाई जीबी भी किसी का यूज नहीं होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये जो स्टोरेज है कितना मिलता है ये नहीं देखना, कौन सा मिलता है ये देखना है, ठीक है। एसएसडी स्टोरेज यहाँ पर आपको मिलता है और यहाँ पर भी आपको एसएसडी स्टोरेज मिलता है। अब आज की डेट में खैर कोई एचडीडी स्टोरेज तो देता नहीं है, क्योंकि एचडीडी स्टोरेज खत्म हो चुका है पूरी तरीके से और अब एसएसडी स्टोरेज आ गया है। एसएसडी स्टोरेज बहुत ज्यादा फास्ट होता है एचडीडी से, और एसएसडी से थोड़ा और फास्ट होता है एनवीएमई एसएसडी, जो कि आपको थर्ड प्लान में मिलेगा। लेकिन इसके बारे में हम आज इस पर्टिकुलर वीडियो में बात नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो सिंगल वर्सेस प्रीमियम है, ठीक है। अब यहां पर आपको वीकली बैकअप्स का ऑप्शन मिलता है, यहां भी आपको वीकली बैकअप्स का ऑप्शन मिलता है, तो कोई डिफरेंस नहीं है। यहां पर आपको एक ही ईमेल अकाउंट मिलता है, यहां पर आपको अनलिमिटेड ईमेल अकाउंट्स मिल जाते हैं, ठीक है। और यहां पर आपको अनलिमिटेड SSL मिलेगा, यहां पर भी आपको अनलिमिटेड SSL मिलेगा। अब यहां पर जो मेन डिफरेंस आता है इन दोनों प्लान में वो है सौ जीबी बैंडविड्थ और अनलिमिटेड बैंडविड्थ। गाइस देखो, जब अनलिमिटेड बैंडविड्थ हम बोलते हैं ना, तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो अनलिमिटेड है, मतलब आ, आप इसको वैसा नहीं सोच सकते कि ये अनलिमिटेड कभी भी खत्म नहीं होगा, आप चाहे कुछ भी करोगे ये खत्म नहीं होगा, ऐसा सीन नहीं है। इसका मतलब सिर्फ ये होता है कि जब तक जेन्युइन ट्रैफिक आप भेजते हो अपने साइड में, जेन्युइन ट्रैफिक आता है आपके साइड में, ठीक है, तब तक तो ये अनलिमिटेड रहेगा। लेकिन जिस दिन आपने बोट ट्रैफिक भेजना शुरू कर दिया, जिसको हम बोलते हैं कि गलत चीज है, बोट ट्रैफिक मतलब एक सॉफ्टवेयर के थ्रू आप बोट ट्रैफिक भेजते हो, इंसान नहीं होंगे वो, कोई इंसान आपकी साइट पे नहीं आ रहा है, ठीक है, आप बोट ट्रैफिक भेजते हो। अब इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, एडसेंस के थ्रू आपकी कमाई का रीजन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन उस केस में ये अनलिमिटेड बैंडविड्थ नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपको ये चीज देखना है कि जेन्युइन ट्रैफिक जब तक आता है वर्ल्ड वाइड, ये अनलिमिटेड है, ठीक है। और यहां पर आपको सौ जीबी का बैंडविड्थ मिलता है। अब ये सौ जीबी का बैंडविड्थ कितना होता है, क्या होता है, ये चीज समझना है तो गाइस आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा आपके पेज का साइज क्या है, ठीक है। अब मान लो कि आपके पेज का साइज है टू के बी, ठीक है। अगर टू के बी है आपके पेज का साइज, तो आपके पेज पे कितने लोग आ सकते हैं, ये हम कैलकुलेट करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। चलो ठीक है, अब इस चीज को सही से समझते हैं। वन जीरो टू फोर एक एमबी में एक हजार चौबीस केबी होते हैं, ठीक है। अब हमें पता है कि हमारे पेज का जो साइज है वो टू के बी है, तो हम इसको टू से डिवाइड करेंगे तो 512 जो है इसका इसमें ट्रैफिक आता है, यानी कि एक एमबी में आप आप जो है 512 लोगों का ट्रैफिक आप हैंडल कर सकते हो एक एमबी में। अब यहां पर है हमारा कितना है, 100 जीबी है। चलो आप क्या करेंगे, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 1024 से। क्यों? क्योंकि ये हम बात कर रहे हैं एक एमबी की, और एक जीबी में 1024 एमबी होते हैं, तो 512 को 1024 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो करते हैं 1024। ठीक है, अब हम देख लेते हैं इतना ट्रैफिक हैंडल करेगा एक जीबी में, यानी कि पांच लाख चौबीस हजार दो सौ अट्ठासी का ट्रैफिक जो है ये हैंडल कर सकता है। अभी ये एक बहुत बड़ा अमाउंट हमें दिख रहा है, लेकिन गाइस ये सिर्फ एक जीबी का है। अब हमारे पास कितना है, 100 जीबी है। अब इसको आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 100 से। अब आप देखो one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, पांच करोड़, five crore twenty four lakh twenty eight thousand eight hundred का ट्रैफिक ये टोटल हैंडल कर सकता है एक महीने में इस प्लान के थ्रू। अगर आपके पेज का साइज है टू के बी, अगर मान लो कि आपके इसी पेज का साइज टू के बी की जगह सिक्स के बी होता, ठीक है, सिक्स के बी होता, नॉर्मली जब मैं देखता हूं अपने पेजेस का साइज कभी वो सिक्स के बी होता है, कभी ट्वेल्व के बी होता है, तो डिपेंड करता है। ठीक है, तो इस चीज को फिर हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन जीरो टू फोर से, ठीक है, और फिर इस तरीके से ये जो हमारा पूरा प्रोसेस है जो मैंने आपको पहले बताया उसको आपको कंटिन्यू करना है। ठीक है, तो जो भी है सबसे पहले आपको टू वन जीरो टू फोर से अपना जो पेज साइज है उसको डिवाइड करना पड़ेगा, और जो डिवाइड आप करते हो उसको वन जीरो टू फोर से आपको वापस मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो इस तरीके से क्या निकलेगा आपका फाइनली कितना ट्रैफिक आप हैंडल कर सकते हो सौ जीबी में। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, अब यहां पर वही चीज अनलिमिटेड है, अब यहां पर ट्रैफिक का तो कोई लिमिट है ही नहीं, जब तक कि आप जेन्युइन ट्रैफिक आपके साइट पे लेके आते हो तब तक तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब नेक्स्ट है फ्री डोमेन। आपको यहां पर प्रीमियम प्लान में फ्री डोमेन मिलता है और आपको यहां पे सिंगल प्लान में फ्री डोमेन नहीं मिलेगा। अब गाइस यहां पर क्या होता है ना, जब आप एक डोमेन लेने जाते हो तो आठ सौ रुपए लगते हैं उस डोमेन के। अब आपको हिसाब लगाना है इन दोनों प्लान्स के बीच में कि क्या फर्क आता है। चलो हाँ, अपन हिसाब लगा के देख लेते हैं, अपन एक साल के लिए लेते हैं। ठीक है, नहीं छोड़ो एक साल के लिए नहीं, इस ये जो प्राइस आपको देख रहे हो चार साल के केस में ये प्राइस आपको लगता है, तो हमें चार साल करना पड़ेगा। तो चलो सिक्सटी नाइन इंटू चार साल मतलब अड़तालीस महीने। ठीक है, अब आपको क्या है, अड़तालीस महीने के यहाँ पर तीन हजार तीन सौ बारह रुपए लगेंगे सिंगल प्लान के केस में। और अगर प्रीमियम प्लान को अगर लेके चलते हैं, ठीक है, one forty nine into forty eight, अब यहां पर आपको सात हजार रुपए लगेंगे चार साल के। ओके, अब इन दोनों के बीच का फर्क देखो, तीन हजार तीन सौ बारह और सात हजार एक सौ बावन, ठीक है, सात हजार एक सौ बावन माइनस तीन हजार तीन सौ बारह, तीन हजार आठ सौ चालीस। अब इस तीन हजार आठ सौ चालीस रुपए में आपका एक डोमेन आता है। अगर मान लो कि ये जो फर्क है, ये जो फर्क आप यहां पे देख रहे हो, अगर इसमें ये 800 से कम होता तब तो आप लॉस में होते, क्योंकि आपको डोमेन के लिए अलग से पे करना पड़ रहा है। ठीक है, इधर आपको डोमेन के लिए अलग से पे करना, अब 800 रुपए तब भी फर्क आपका कम से कम 3000 रुपए तो रह ही जाता है। ठीक है, 800 रुपए का डोमेन लोगे तब भी इन दोनों प्लान्स के बीच में 3000 रुपए का अंतर आता है। तो हाँ, अगर आप 4 साल के लेते हो ये प्लान तो आपका 3000 रुपए कम पड़ेंगे। लेकिन गाइस यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इसमें ये जो आप कहते हो ना, ये अपने की जो फ्री डोमेन है ना, फ्री डोमेन सिर्फ मिलता है एक साल के लिए। आप होस्टिंग भले ही 4 साल के लिए लो, फ्री डोमेन सिर्फ एक साल के लिए होता है। तो पहले साल तो आपको 800 रुपए नहीं देने पड़ेंगे, लेकिन उसके बाद आपको हर साल 800 रुपए देने पड़ते हैं। आपको होस्टिंग रिन्यू नहीं कराना है, आपको सिर्फ डोमेन रिन्यू कराना है। ठीक है, तो अगर उस केस में हम देखें तो ये जो ये वाला जो प्लान है हमारा 3312 प्लस आपको 2400 रुपए और लगेंगे, आई मीन 2400 नहीं, 3200 रुपए। अब हम इसके साथ प्लस करके देखते हैं 3200, ठीक है। अब आपके क्या करना है, विथ डोमेन पूरे 4 साल का आपका सिंगल वाले का जो टोटल पड़ेगा वो पड़ेगा आपको 6512, ठीक है। और अगर हम इसकी बात कर लें, इसके साथ हमें जोड़ना पड़ेगा 2400 प्लस 2000, 3 साल का डोमेन, तो यहां पर भी देना पड़ेगा। पहला साल भले ही फ्री है लेकिन उसके बाद तो फ्री नहीं है ना। तो यहां पर अब आप देख सकते हो इस वाले प्लान में, प्रीमियम प्लान में आपको 4 साल में नौ हजार पांच सौ बावन रुपए देने पड़ेंगे और सिंगल वाले प्लान में आपको 4 साल में छह हजार पांच सौ बारह रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मतलब बात यह है कि आपको यहाँ पर फ्री डोमेन मिलने की वजह से 800 रुपए का फायदा आपको इसमें होता है, लेकिन फिर भी प्राइसिंग ज्यादा है क्योंकि डेफिनेटली ये प्लान भी थोड़ा अलग है। यहाँ पर आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाता है, सो वेबसाइट होस्ट कर सकते हो, ठीक है। स्टोरेज तो खैर मैटर नहीं करता इतना। तो ये जो चीजें हैं यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलती है। नीचे की चीजों का खास मैटर कुछ नहीं करता है। ये वू कॉमर्स पे जो क्रॉस लग रहा है ना, इसको बिल्कुल भी ध्यान मत देना, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि यहाँ पर यहाँ पे अगर आप हॉवर करोगे तो हमें लिखा not recommended, limited support, suitable for very small store selling 5 और फ्यूअर प्रोडक्ट्स। इसका मतलब है कि अगर आप वू कॉमर्स वेबसाइट बनाते हो तो 5 से कम प्रोडक्ट ही आप बेच पाओगे। तो गाइस ये बिल्कुल गलत चीज है। मैंने ये सिंगल वाले प्लान में 5000 से ऊपर के प्रोडक्ट बेचे, ठीक है, क्योंकि देखो अब क्लाइंट आता है, वो बोलते हैं कि हमें सिंगल वाला प्लान चाहिए, यहाँ पर आप जितना प्रोडक्ट डाल सकते हो वो डालो। हमने डाला और 5000 से ज्यादा प्रोडक्ट हमने डाल दिए और आराम से उनकी साइट चल रही, कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। अब यहां पर दिक्कत नहीं आती का मतलब ये नहीं है कि ये प्लान आपका सारे रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर देता है। दिक्कत नहीं आती है मतलब अपने लेवल पर यहां पे कोई दिक्कत नहीं आती है। अगर आप वहां से उठकर यहां आते हो तो ये वाला प्लान उस इसके कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा फास्ट है और अगर इसको छोड़ के आप यहाँ आते हो बिजनेस वाले प्लान में, तो ये तो कमाल का प्लान है, इसका तो कोई मुकाबला ही नहीं है। हमने इस वीडियो के अंदर आपको बिजनेस प्लान ही खरीद के दिखाया, यानी कि जो तीसरा वाला प्लान है ना, ये खरीद के दिखाया हुआ है। अब अगर आप ये वाला प्लान खरीदना सीख जाओगे तो ये सब चीज तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो अब ये तीनों के बीच का आपको, दोनों के बीच में मैंने आपको सारे फर्क समझा दिए हैं। ये वूकॉमर्स को देख के बिल्कुल भी कंफ्यूज आपको नहीं होना है, ठीक है। तो बाकी सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। बस आपको मैंने सारी चीजें इन दोनों के बीच में सारा वो कैलकुलेशन बता दिया, कितने पैसे लगने वाले हैं चार साल में, ये बता दिया है, ठीक है। स्टोरेज का पूरा, बैंडविड्थ का पूरा जो है ना तरीका, जिस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं बैंडविड्थ को, वो कैलकुलेट करने का तरीका बता दिया है। तो इस तरीके से आप देखो आपके वेबसाइट का जो है एक पेज कितने केबी का बनता है। देखो हमेशा केबी का ही बनता है, ज्यादा से ज्यादा चौबीस से पच्चीस केबी का होगा आपका एक पेज, ठीक है। टू केबी तो मैंने बहुत कम बताया, वो तो कैलकुलेशन में इजी रहता है इसलिए मैंने आपको बता दिया। लेकिन अगर आप जो है इसको, आपका जो पेज का साइज बनता है वो मुश्किल से बीस से चौबीस केबी के आसपास रहेगा, तो आप उस हिसाब से अपना बैंडविड्थ कैलकुलेट करके निकाल सकते हो कि महीने में कितना ट्रैफिक जो है आपका ये वाला प्लान हैंडल कर सकता है। अगर आपको लगता है कि सफिशिएंट है तो आप ये वाला प्लान ले लो। और फिर जो दिक्कत आती है वो ये कि आपको यहाँ पे फ्री डोमेन नहीं मिलता है। तो अब मैंने आपको बता दिया कि अगर आप डोमेन लेते हो साथ में तो आपको कितना खर्चा पड़ेगा, और इन केस आपने डोमेन ले रखा है पहले से, तब तो गाइस बहुत ही बढ़िया चीज है, आप सिंगल वाला प्लान ले लो, ठीक है। अगर आपके पास पहले से डोमेन है तब आपको बिल्कुल दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आपको इन सब प्लान इन सब प्लान में फंसना ही नहीं है, आप सीधे सीधे ये प्लान ले लो, ठीक है। लेकिन सबसे पहला डिसीजन जो है वो आपको ये लेना है कि क्या आपको कहीं दूसरा वेबसाइट तो होस्ट नहीं करना है। अगर आपके पास एक ही वेबसाइट है होस्ट करने के लिए तो आंख बंद करके सिंगल प्लान ले लो। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं यार मुझे दूसरा वेबसाइट होस्ट करना पड़ सकता है, या फिर आपको पक्का पता है कि आप करोगे, तो, तो आपके लिए सिंगल प्लान है ही नहीं, क्योंकि आप इसमें एक ही वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। दूसरे वेबसाइट के लिए आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा, तो, तो दूसरे वेबसाइट के लिए प्रीमियम अलग से क्यों लेना, प्रीमियम ही ले लो फिर, ठीक है। तो ये चीज आप कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। डिस्काउंट लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, इसको परचेस करने से क्या क्या मिलेगा, क्या क्या फायदा होता है, सब कुछ मैंने वीडियो वीडियो स्टार्टिंग में बता दिया था। तो अब आप जाके परचेस कर सकते हो, क्योंकि अब आपको ऑलमोस्ट आइडिया हो गया होगा कि आपको कौन सा प्लान लेना है। परचेस करते टाइम कुछ भी हेल्प चाहिए ये वाला वीडियो देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा इस वीडियो का भी। इनकेस नहीं मिला तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो how to buy WordPress hosting from Hostinger, और आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस को भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज वीडियो सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।